किंग खान का जादू बरकरार, गदर टू, बाहुबली, केजीएफ को छोड़ा पीछे, बॉयकॉट गैंग में खलबली। जवान ने इंडियन बॉक्स ऑफिस पर कहर ढा रखा है। फिल्म हर रोज नए रिकॉर्ड बनाती रहती है। फिल्म जल्दी हजार करोड़ का आंकड़ा पार कर लेगी, ऐसा कह रहे हैं आंकड़े। फिल्म ने दुनिया भर से सिर्फ 10 दिनों में ही 800 करोड़ कमा लिए हैं। इसके अनुसार ग्यारहवें दिन यानी रविवार को फिल्म का हिंदी वर्जन भी 400 करोड़ पार कर जाएगा। ऐसे में शाहरुख अपनी ही एक और फिल्म पठान को पीछे छोड़ देंगे। दरअसल पठान और गदर टू हिंदी में सबसे तेज 400 करोड़ का आंकड़ा पार करने वाली फिल्में हैं। इन्होंने 12 दिनों में ये नंबर छुआ था। बाहुबली 2 के हिंदी वर्जन ने 15 दिनों में और केजीएफ 2 के हिंदी वर्जन ने 23 दिनों में ऐसा किया था। अब जवान 11 दिनों में ही ऐसा कर लेगी, इसलिए ये सबसे तेज 400 का आंकड़ा छूने वाली हिंदी फिल्म बन जाएगी। जवान का ग्रॉस डोमेस्टिक कलेक्शन है 530 करोड़ के आसपास। ओवरसीज ग्रॉस बिजनेस बताया जा रहा है 270 करोड़, यानी इन दोनों को जोड़ेंगे तो दुनिया भर से शाहरुख की फिल्म ने 800 करोड़ का ग्रॉस कलेक्शन कर लिया है। ये अपने आप में बहुत बड़ा आंकड़ा है। सोशल मीडिया पर जवान को लेकर अलग तरह की बहस दिखाई दे रही है। कांग्रेस नेता जयराम रमेश ने जवान को लेकर पूछा, नए संसद भवन में गदर टू दिखाने वाली मोदी सरकार में जवान फिल्म दिखाने की हिम्मत है? एक शख्स ने जयराम रमेश के सवाल पर कहा, कोई प्रोपेगेंडा फिल्म होती तो दिखा देते, देश को तोड़ने और नफरत फैलाने वाली फिल्म होती तब तो टैक्स फ्री करके दिखा देते। जनता में जागरूकता लाने वाली फिल्में दिखाने की हिम्मत फिलहाल तो इस छप्पन इंच वाली सरकार में नहीं है। एक ने लिखा, फिल्म सरकार के कुकर्मों को उजागर कर रही है, इसलिए सरकार की हिम्मत नहीं है इसे दिखाने की। एक और शख्स ने जवान को लेकर कहा, नहीं है, इसमें तो बताया गया है सरकार कैसे बड़े लोगों का कर्ज माफ करती है और एक किसान का खून चूस लेती है, पर माफी नहीं मिलती, कैसे बड़े लोगों के द्वारा चुनावी फंडिंग होती है। आपको बता दें, जवान में शाहरुख खान के साथ नयनतारा, विजय सेतुपति, सान्या मल्होत्रा, प्रियमणि, सुनील ग्रोवर, रिधि डोगरा और दीपिका पादुकोण जैसे एक्टर्स ने काम किया है। जवान को एटली ने डायरेक्ट किया है। इस खबर को लेकर आपकी क्या राय है, कमेंट में जरूर लिखें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन बटन जरूर प्रेस करें ताकि इस तरह की हर अपडेट आप तक पहुंचती रहे।